सब्सक्राइब कीजिए hashtag Hindi यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकॉन को ताकि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले।
नागपुर में rss के तृतीय वर्ष समारोह में संघ प्रमुख मोहन भागवत ने कहा कि हम इस कार्यक्रम में देश की बड़ी हस्तियों को बुलाते हैं और जो स्वीकार करते हैं वे आते हैं। इसमें पक्ष विपक्ष की चर्चा का कोई अर्थ नहीं है। उन्होंने कहा कि pranab mukherjee और संघ दोनों अलग-अलग हैं, लेकिन हम भारतवासी हैं और संघ सर्व समाज के लिए है। उन्होंने कहा कि देश में जो pranab mukherjee को लेकर चर्चा चल रही है, वह बेवजह है। संघ प्रमुख मोहन भागवत ने कहा कि संघ सिर्फ हिंदुओं का संगठन नहीं है, बल्कि सबके लिए काम करता है। मिलजुल कर रहना हमारी संस्कृति है। संघ समाज को संगठित करना चाहता है। एक भारतवासी दूसरे के लिए पराया कैसे हो सकता है? भारत में जन्मा हर व्यक्ति भारतीय है। उन्होंने कहा कि सरकारें बहुत कुछ कर सकती है, सब कुछ नहीं। हम विविधता में एकता को लेकर चल रहे हैं। भागवत ने कहा हम सब एक हैं। यह बात किसी किसी को समझ आती है, किसी किसी को समझ आने के बाद भी वे इस बात को नहीं मानते हैं। भारत माता का असर सबके ऊपर है। भागवत ने कहा, संघ के संस्थापक हेडगेवार देश के लिए काम करते थे, क्योंकि उन्हें अपने जीवन के लिए कुछ करने की जरूरत नहीं थी। संत महात्माओं के साथ रहे। स्वाधीनता संग्राम में दो बार जेल भी गए, लेकिन उनका अपना चिंतन भी चलता रहा। दोस्तों, इस वीडियो पर आपकी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाते रहने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।